नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे दूरदर्शन के कार्यक्रम स्वस्थ जीवन में। दर्शकों, इस इस कार्यक्रम में हम आपको देते हैं विभिन्न रोगों से संबंधित जानकारियाँ, उनके उपचार से संबंधित जानकारियाँ। तो आज के हमारे कार्यक्रम का विषय रहेगा आधुनिक तकनीक से दंत चिकित्सा एवं उपचार। और दर्शकों, इस विषय पर अधिक जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं डॉक्टर प्रवेश झींगटा जी, जो प्रोफेसर हैं एचपी गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज और हॉस्पिटल शिमला के अंदर। तो डॉक्टर साहब, आपका हमारे कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
तो सर, हम बात करते हैं, जैसे हम आधुनिक तकनीक की भी बात कर रहे हैं और दंत चिकित्सा की भी बात कर रहे हैं, तो अगर हम दंत दांतों के स्वास्थ्य की बात करें तो उसका क्या महत्व है और क्यों हमें दांत दांतों को स्वस्थ रखने की आवश्यकता है?
देखिए, मैं कहूँगा कि हेल्थ जो फैसिलिटी है वो बहुत टाइम से है। इसमें जो ओरल हेल्थ है, मुख स्वास्थ्य, ये बहुत टाइम तक काफ़ी निगलेक्टेड रहा है, काफ़ी लेट तक जो है लोग उतना ध्यान नहीं देते।
जी।
पर जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं साइंस में, उससे ये पता लग रहा है क्योंकि आपका मुख द्वार है, द्वार है बॉडी का, तो जब तक और और अंगों की तरह ये भी एक अंग है शरीर का, तो जब तक सारे अंग आपके अच्छे से काम नहीं करेंगे तब तक आप एक स्वस्थ जीवन नहीं कर सकते हैं व्यतीत।
जी। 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 जी।
इसलिए मैं कहूँगा कि एक स्वस्थ स्वस्थ मुख का होना एक स्वस्थ शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी है।
जी। जी। तो सर, हम इसको हम स्माइल से भी जोड़ते हैं, जैसे हम स्माइल कहते हैं कि तो तो एक मुख्य भाग रहता है अट्रैक्शन का भी आदमी के, तो हम स्माइल की भी बात करें और अगर हम रोगों की बात करें सर, अगर तो दांतों में किस प्रकार के रोग हैं और क्या-क्या मुख्य रोग आप मानते हैं जो आप देखते हैं कि रोज़मर्रा आपको मिलते हैं?
जी देखिए, स्माइल की बात की आपने, तो स्माइल तो देखो एक सबसे बड़ा, आप जब किसी को देखते हैं सबसे पहले क्या देखते हैं कि वो कैसे हंसते हैं, तो आपके वो अंदर की खुशी झलकती है।
जी। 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 मुस्कुराते हैं। जी।
अगर आपके तो अगर वो दांत नहीं होंगे तो आप उतने तरह से अच्छे से मुस्कुरा नहीं सकते हैं।
जी। जी।
दूसरी आपने बीमारियों की बात की कि अगर आप ध्यान नहीं रखेंगे दांतों का तो बीमारियां विभिन्न स्टेजेस पे अलग अलग तरह की बीमारियां होती है।
जी। जी।
बच्चों में जो है, क्योंकि दांत तो आने शुरू हो जाते हैं जब छः महीने का होता है बच्चा, तब से आपके दूध के दांत आने शुरू हो जाते हैं।
जी। जी।
तो अगर आप वो साफ़ नहीं रख पाते हैं किसी कारणों से, तो वो एक बोलते हैं उसको डेंटल डिके, जिसको कि आम भाषा में कीड़ा लगना भी बोलते थे, तो दांत खराब हो जाना, नहीं करेंगे तो मसूड़ों में प्रॉब्लम आ सकती है।
जी। जी। जी।
और जैसे बहुत सारे लोगों की कंप्लेंट्स होती हैं कि उसकी वजह उनको मुख से आपके दुर्गंध आती है, और बहुत सारे दांत ऐसे हैं कि जो पीलापन होता है, और दांतों में जैसे टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं दांत, जो खासकर यंगस्टर्स की ये ज़्यादा कंप्लेंट्स होती हैं।
जी। दांत पीलापन होता है। जी। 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 जी।
तो ये बहुत तरह के रोग हो सकते हैं। ज़्यादा अगर प्रॉब्लम हो तो इवन ओरल कैंसर एक बहुत ही बीमारी है जो गंभीर बीमारी है।
जी। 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 सर, अगर हम दंत रोगों की बात करें तो इसमें हम देखेंगे कि इनके कारण क्या है। एक तो आपने कहा कि थोड़ा-सा हाइजीन हो जाती है या फिर दांत सड़ने की जो समस्याएं जनरली आती हैं, तो अगर हम कारणों की बात करें, इसके क्या कारण हैं दंत रोगों के मुख्यतः, और इसके इससे अगर बचने के उपायों के बारे में भी बात करें तो आप कृपया हमारे दर्शकों को बताएं।
देखिए, सबसे ज़्यादा का, बड़ा कारण तो जैसे मैंने शुरू में कहा कि उसको अगर निगलेक्ट करना तो अगर आप शरीर के बाकी भागों की तरह अगर आप उसको भी निगलेक्ट करते हैं, अगर ध्यान नहीं रखते हैं तो बीमारियां लग सकती हैं दांतों तो और वो होता है, और बार बार आप टाइम टाइम पे आप डॉक्टर के पास ना जाएं।
जी। जी। जी।
अब देखिए मुंह तो एक ऐसी चीज़ है जो आप सुबह उठ के स्टार्ट करते हैं, जब तक रात को सोते नहीं है तब तक आप यूज़ करते रहेंगे। तो एक इसको एक मशीनरी की तरह आप इसको ले सकते हैं कि भाई जब आप कोई चीज़ यूज़ कर रहे हैं तो उसको एक सर्विस होना भी ज़रूरी है, तो जिसके लिए कि आपके पास एक डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी है। तो अगर आप वो नहीं करते हैं, खासकर जो खान पान है आज का, लोग बहुत मीठी चीज़ें, जो चिपकने वाली चीज़ें, चॉकलेट्स, टॉफ़ीज़ वगैरह ऐसी खाते हैं, और वो उसमें क्या होता है, एक सिंपल शुगर्स होती हैं। तो जो मुंह में क्योंकि पाचन के लिए, डाइजेशन के लिए नॉर्मली भी बैक्टीरिया होते हैं जो कि अच्छे होते हैं, ज़रूरी होते हैं एक पाचन प्रक्रिया स्टार्ट करने के लिए। तो अगर आप उसको अगर ध्यान नहीं रखेंगे तो जो बैक्टीरिया हैं उनकी जो है क्वांटिटी बढ़ती जाएगी और वो आहिस्ता आहिस्ता जो ऐसी चीज़ें प्रोड्यूस करेंगे, एसिड्स बनाएंगे, जिसकी वजह से कि आपके दांत ख़राब हो सकते हैं। उसके अलावा मसूड़ों की जैसे प्रॉब्लम बताई आपको कि मसूड़ों में अगर आप साफ नहीं रखेंगे, वही बैक्टीरिया जो है, क्योंकि दांतों को सपोर्ट करने के लिए दो तीन चीज़ें चाहिए होती हैं आपको। जो हड्डी है वो, जो एक पेरियोडोंटल लिगामेंट बोलते हैं हम उसको, दांत की जड़ है, तो अगर वो बैक्टीरिया उसमें चले जाते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है, थोड़े टाइम बाद दांत हिलने शुरू हो जाएंगे। तो ये एक जो मोर कॉमन जो हमारे पास चीज़ें आती हैं।
जी। तो सर ये तो रहे इनके, ये तो समस्याएं आती है। तो अगर इनके सर कारणों की बात करें, जैसे हम दांत सड़ना ही एक बात करते हैं, तो दांत सड़न के कारण एक तो आपने कहा कि बैक्टीरिया है वो ज़्यादा हो जाते हैं, तो क्या और भी सर कोई कारण है, किस तरह से जो दांतों की समस्या है, जनरली सड़न अगर हम बात करें तो किस तरह से सड़न होती है दांतों में और उससे उपाय बचें कैसे उससे?
जी देखिए, दांतों के इसका मेन वजह तो जैसे बताया कि खान पान।
जी।
खान पान अगर आप ब्रश नहीं करते हैं टाइम से, कुछ खाना खाने के बाद अगर, ये तो एक स्टिकी फूड तो एक चीज़ होती है, अदरवाइज और भी वन पार्ट है, और भी और खाने की चीज़ें होती हैं। अगर आप खाना खाने के बाद कुल्ला नहीं करते हैं, नियमित रूप से देखभाल नहीं करते हैं, ब्रश नहीं करते हैं, वो खाना वहाँ फंसा रह जाएगा, तो उस वजह से वो वो जो है दांत डीके होना शुरू हो सकते हैं। तो वो डीके होने की अलग अलग स्टेजेस हो सकती हैं कि आप शुरू में होता है कि आप थोड़ा सा ही जैसे आपको दिख जाए कि काला सा होना शुरू हो गया है, तब अगर वो बहुत अंदर तक तक चला जाए, जब उसको हम बोलते हैं कि अंदर वाला पार्ट होता है उसको, जिसको हम पल्प कहते हैं, डेंटल पल्प, तो अगर वहाँ तक चला जाए बैक्टीरिया तो उससे काफ़ी इन्फेक्शन हो सकता है और उससे इधर उधर स्वेलिंग भी आ सकती है, कई आपने देखे भी होंगे, और इधर उधर के एरियाज़ में भी वो इन्फेक्शन फैल सकता है अगर उसका टाइम से इलाज ना किया जाए तो।
जी। तो सर जैसे हम सड़न की भी बात कर रहे हैं तो इसमें हम देख रहे हैं कि जो ब्रशिंग है, जो आप कह रहे हैं कि एक ब्रश करना भी एक तकनीक है, तो सर वो हम उस टेक्निक की बात करते हैं, कुछ लोग क्या है रगड़ रगड़ के या ज़ोर ज़ोर से ब्रशिंग करते हैं, तो उसका सर एग्जैक्टली टेक्निक क्या है और कैसे ब्रश करना चाहिए, तो कृपया कुछ लोगों को अगर जिनको जागरूकता नहीं है, हालांकि आज के समय में काफ़ी लोग जागरूक हो गए हैं ब्रशिंग के लिए, तो एक बार अगर आप फिर भी हमारे दर्शकों को बता सकें।
ये एक सबसे कॉमन प्रॉब्लम है। आपने देखा होगा जो ओवर the counter आपके पास टीवी में जो सारी एड्स क्या होती है, कोई डिसेंसिटिविटी के लिए कि सेंसिटिविटी के लिए। तो एक जो सेंसिटिविटी है वो सबसे बड़ा कारण है उसका है गलत तरीके से ब्रश करना। अगर आप ब्रश नहीं करेंगे जो जो आपके आ, मैं थोड़ा सा एक मॉडल है हमारे पास जो हम लोगों को एजुकेशन के लिए हम आ, करते हैं मॉडल और ब्रश। ये जो बाहर वाला पोर्शन होता है दांत का इसको कहते हैं इनेमल। ये इनेमल एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग चीज़ होती है तो ये इतने आराम से घिसती नहीं है। तो होता क्या है अगर हम ब्रश नॉर्मली हमारा क्या होता है क्योंकि हमारा लाइफस्टाइल ऐसा होता है सुबह उठे ब्रश किया और फटाफट से क्या करते हैं चार यूं घुमाए चार यूं घुमाए और ऐसे करके कर लेते हैं। उसकी वजह से अब देखें आप दांतों की संरचना कुछ इस तरह से है कि ये राउंडेड है। तो अगर हम किसी जगह पे ज़्यादा ज़ोर लगाएंगे तो क्या होता है जो ये मसूड़ों के पास वाला एरिया है ये घिस जाता है और उसकी वजह से पानी वगैरह लगना शुरू हो जाता है, तो जो कि एक सबसे ज़्यादा कंप्लेन होती है। तो जो ब्रशिंग जैसे आपने टेक्निक के बारे में पूछा तो ये अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग होती है। जैसे बच्चों की है, अब बच्चे तो अब पहले वो तो पकड़ लेते हैं कुछ भी कर लेते हैं तो उनको पहले सिखाना होता है। तो एक टेक्निक होती है उनके लिए कि आप ऐसे जैसे ब्रश क्योंकि बच्चे कर भी आराम से लेते हैं इसको गोल गोल घुमाओ उससे आहिस्ता आहिस्ता बच्चा उस पर ऊपर कंट्रोल भी सीख लेता है और वो आराम से कर भी सकता है ब्रश।
जी।
उसके बाद आता है जो नॉर्मल कैसे ब्रश करना चाहिए। अब देखिए आपने ये तो चलो एक मॉडल है बड़ा हम दिखा रहे हैं, जो दांत होते हैं जो ब्रश होता है हेड जो होता है उसका वो दो या तीन दांतों को कवर करता है एक बार में। तो आपने ऐसा नहीं सोचना है कि आप पांच दांतों को एक साथ करें, एक बार आप नीचे वाले से स्टार्ट करो अंदर और उसको क्या करना है आपने यहाँ थोड़ा सा जो ब्रश थोड़ा सा गम्स और उसके बीच में रखें दो तीन दांत तीन चार पांच स्ट्रोक्स ऐसे दें और फिर नीचे करें।
जी।
एक बार ये कोई पंद्रह बीस पंद्रह दस स्ट्रोक्स अराउंड इतने देने, उसके बाद अगले तीन दांतों पे आओ। इस तरह से सब जगह फिर अंदर वाले एरिया में आओ और ऊपर और नीचे दोनों बारी बारी से करना चाहिए, ठीक है। ये तो है नॉर्मल ब्रशिंग। उसके बाद होता है कई लोग जैसे मैं कहा कि कहते लोग कहते हैं कि अब मुझे पानी लग रहा है और उनका दांत सेंसिटिविटी हो गई है।
सेंसिटिविटी जिसको
तो सेंसिटिविटी भी इवन जो हम जो आपने टीवी में जैसे बताई टीवी में एड्स आती हैं या सेंसिटिविटी के लिए पेस्ट लिखते हैं करते हैं, आप उनको जितना मर्जी यूज़ कर लीजिए जब तक आपकी ब्रशिंग अच्छी नहीं होएगी, क्योंकि उनका काम क्या होता है वो क्या करते हैं वो दांतों के ऊपर एक परत सी बना देते हैं जो पेस्ट होते हैं जिसकी वजह से वो पानी अंदर को नहीं जाएगा। मगर अगर आप फिर से वैसी ब्रश करेंगे वो परत निकल जाएगी और पानी लगना फिर से स्टार्ट हो जाएगा। और ऐसा भी नहीं है कि आप हमेशा ही करते रहें यूज़ इनको, वो थोड़े कम टाइम के लिए यूज़ करने चाहिए और उसके बाद जो है एक प्रॉपर ब्रशिंग ही एकमात्र उपाय है उसको कम करने के लिए।
जी तो सर जैसे आपने सेंसिटिविटी की बात की और हम देखते हैं सर कि पहले से भी उपचार होता तो आ ही रहा है कि अगर हमारे पुराणों में भी देखें या पौराणिक तकनीकों में भी देखें कि दंत चिकित्सा एक बहुत ही एक विषय रहा है, एक इम्पोर्टेंट विषय रहा है।
तो दंत चिकित्सा के अगर आप पारंपरिक उपचारों की बात करें जो आज तक अभी तक कर रहे थे, और हम जैसे क्योंकि हम आधुनिक उपचारों की भी बात कर रहे हैं, तो पारंपरिक और आधुनिक में क्या आप देखते हैं कि किस तरह से चेंज आया है और किस तरह से अब जो नए उपचार हैं वो ज़्यादा कारगर साबित हो रहे हैं एज़ कम्पेयर टू जो आपके पारंपरिक थे?
देखिए, सबसे बड़ा चेंज तो है ईटिंग हैबिट्स में आया है। पहले फाइब्रस फूड खाते थे लोग।
जी।
फाइब्रस फूड खाने से क्या होता था कि वो खुद ही जो खाना वगैरह है अच्छे से साफ़ भी हो जाता था और डाइजेस्ट भी हो जाता था।
जी।
मगर अब खान पान में अब जैसे फास्ट फूड्स और स्टिकी फूड्स इनको आने का शुरू हो गया है।
जी।
इस वजह से आपके जो है ज़्यादा प्रॉब्लम्स दांतों की आ रही है। हालांकि आपने ठीक बात कही कि हमारे पुरानों से लेके दातुन वगैरह जो है यूज़ होती आ रही है और उसकी वजह से अब क्या दिक्कत होती है कि मेन रीज़न यही होता है कि बाल ज़्यादा घिसने की वजह से, हालांकि इनके आयुर्वेदा वाले जो है कि नेचुरल हर्ब्स के इफ़ेक्ट बहुत अच्छे होते हैं, बट ये जो सब होती हैं ये होती है प्रिवेंशन के लिए, रोकथाम करने के लिए। एक बार आपको प्रॉब्लम आ जाए या डिजीज़ हो जाए तो इलाज ही एकमात्र हमारे पास उपाय है। अब पहले टाइम में ये एक प्रॉब्लम डेफिनेटली होती थी कि पहले उतने हमारे पास फैसिलिटीज़ नहीं होती थी कि हम दांतों को बचा सके, क्योंकि पहले तो ये होता था कि बस ख़राब हो गया तो निकाल दिया। मैं अब जैसे बात कर भी रहा था कि अराउंड 25-26 साल पहले जब मैंने स्टार्ट किया था, तो जब मैं पोस्टेड था तो वहाँ लोगों की यही होती थी, पहले वो प्रॉब्लम नहीं बताते थे, वो बताते थे कि इसको निकाल दो।
जी।
तो आहिस्ता आहिस्ता करके जैसे जागरूकता बढ़ी है, हम लोग ज़्यादा कर पाए हैं इलाज और लोगों को मोटिवेट भी कर पाए हैं कि ओरल हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट होती है।
जी। तो सर जैसे हम देखते हैं कि जो काफ़ी लोग हैं आज के समय में, तो नशे या इस तरह की जो स्मोकिंग मोस्टली जो है, जिसमें कि धूम्रपान की बात करते हैं, तो ये ज़्यादा होता है आजकल लोगों में। तो इससे भी सर देखते हैं कि दांतों पर प्रभाव है, तो किस तरह के प्रभाव पड़ते हैं अगर आप हमारे जनता को जागरूक
देखिए, एक जो रिसर्च के अनुसार, स्टडीज़ के अनुसार सबसे ज़्यादा जो है इंडिया में कैंसर के पेशेंट ओरल कैंसर के होते हैं। और ओरल कैंसर का क्या कॉज क्या है सबसे बड़ा? टोबैको।
जी, टोबैको।
स्मोकिंग, आप चाहे सिगरेट पी रहे हैं या गुटखा खा रहे हैं, सबसे बड़ा कॉमन कॉज है ये उसका। तो ये तो ऐसी चीज़ है जो आपको ऐसा भी नहीं है कि कोई साठ साल के बुजुर्ग में ही होगा, ये चौबीस पच्चीस साल के उनमें भी हो सकती है। तो धूम्रपान एक बहुत ही बुरी चीज़ है। ये तो क्योंकि कैंसर ऐसा होता है कि कुछ परसेंट लोगों में होगा, कुछ में नहीं होगा। अदर देन that देखिए हार्ट प्रॉब्लम्स बहुत हो सकती हैं उससे। जो ओरल कैंसर तो हुआ ही हुआ, ना केवल वो, उससे जो मुंह में भी आपको जो बैक्टीरिया से लड़ने की जो क्षमता होती है वो कम हो जाती है उससे। जैसे अगर स्मोकिंग कर रहा है पेशेंट और अगर हम ट्रीटमेंट करते हैं उसका वो रिजल्ट ही नहीं आ पाता है। और ना केवल ये, जो उसमें जितने आ रहा निकोटिन में या स्मोकिंग में कितनी तरह के वो रसायन होते हैं, रसायन होते हैं जिसकी वजह से दांतों में और मसूड़ों में प्रॉब्लम हो सकती है और उसकी वजह से वो हड्डी जो है जिसको पायरिया बोलते हैं वो गल सकती है। तो और एक ये भी कहा जाता है कि अगर आ, किसी को एक गम्स की डिजीज़ है और उनमें एक हार्ट अटैक होने के चांसेस रहते हैं। बट अगर किसी में गम्स की डिजीज़ है और वो स्मोक भी करता है, उससे हार्ट अटैक होने के कहीं ज़्यादा हो जाती है, ऑलमोस्ट सोलह सतारह गुना ज़्यादा हो जाती है उसमें, जैसा पाया गया है।
जी, तो सर हम देखते हैं कि एक कईयों के अगर हम दांतों की बात करें तो कुछ लोगों को समस्या रहती है कि दांतों में ढीलापन हो जाता है, ढीले हो जाते हैं दांत, तो उसके लिए सर क्या अब नई टेक्नोलॉजी के हिसाब से क्या उपचार आप लोग करते हैं और किस तरह से चीज़ें?
देखिए, इसको हम इस डेंटल लैंग्वेज में पेरियोडोंटाइटिस बोलते हैं। पेरियो मीन्स अराउंड, कि दांत के अराउंड जो है उसमें अगर इन्फेक्शन हो जाए तो सबसे बड़ा कारण तो होता है निगलेक्ट करना। अगर आप नियमित रूप से देखभाल नहीं करते हैं, आप नियमित रूप से डॉक्टर के पास अपना चेकअप करवाने नहीं जाते हैं, और जो सबसे अर्ली सिम्टम्स होते हैं इसके मसूड़ों की बीमारी के, क्योंकि ये जो दांत का हिलना होता है ये बड़ी बाद की स्टेज है। शुरू के एक छोटे छोटे साइंस हैं, आपको ऐसा लगे कि अचानक यार मैंने ब्रश किया मुझे खून निकल रहा है ब्रश करते हुए, या ऐसा लग रहा है कि जब मैं बाहर को किसी ने दोस्त ने कहा या पार्टनर ने कहा कि आपके मुंह से दुर्गंध आ रही है, तो ये जो है शुरू के सिम्टम्स होते हैं। तो that means कि आपने बैक्टीरिया ने वहाँ प्रॉब्लम करनी शुरू कर दी है। तो अगर आप उस टाइम अगर ट्रीटमेंट नहीं करेंगे तो क्या होगा, वो बैक्टीरिया अंदर को, जैसे वो इसी के माध्यम से अगर बताऊँ, मसूड़ों और दांतों के बीच में चले जाएंगे। वो क्या करते हैं, क्योंकि अंदर क्या होती है, इसके अंदर जड़ होती है इसकी, और जड़ में जो है हड्डी के साथ होती है। तो अगर आप जो बैक्टीरिया है वो नीचे जाके वो हड्डी को गला देंगे, जो हड्डी के साथ दांत जिस चीज़ से अटैच्ड होता है उसको गला देंगे, और कुछ टाइम बाद आपको पता चलेगा कि आपके दांत हिलने शुरू हो जाते हैं।
जी।
एक इसकी भी एक प्रॉब्लम ये है कि अगर दांत का आपका कीड़ा जैसे डिके हो गया तब तो आपको सिम्टम्स आएंगे कि आपको दर्द होएगी, आप फट से आप डॉक्टर के पास जाएंगे। ये एक ऐसी प्रॉब्लम्स होती है जब आपको ये पता लगता है कि जब को दांत हिलने शुरू हो जाते हैं, जबकि करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं रह आता है, तब जाके पेशेंट कोई डॉक्टर के पास आता है, तब आपके पास ये पता लग रहा है कि उनके जो हड्डी है वो काफ़ी गल गई है।
जी। तो सर हमने एक एक और भी हम समस्या देखते हैं कि कुछ के दांतों से जो आपने कहा भी कि खून आता है, ब्लीडिंग गम्स जिसको बोलते हैं, तो ये किस तरह से होता है सर, रोग किस तरह से आता है और इसका उपचार आप कैसे करते हैं?
देखिए, पहला काम तो ये है कि जब भी जैसे एक नॉर्मल फिनोमेना होता है कि कोई बैक्टीरिया आए तो शरीर उसके लिए प्रतिरोधक करेगा, कुछ ना कुछ प्रोड्यूस करेगा। तो ये एग्जैक्टली यही होता है, जब आपके बैक्टीरिया पहले वहाँ अगर आपने साफ नहीं किया उसको तो क्या होगा, जो बैक्टीरिया के रिस्पॉन्स में जो बॉडी है वो उसको लड़ने के लिए भेजेगी अपने जो सेल्स होते हैं, वाइट ब्लड सेल्स, मेरा ख्याल अब काफ़ी लोग जागरूक हैं, जानते होंगे इस बारे में। तो उससे क्या होता है कि वो नॉर्मल जो दांत का स्ट्रक्चर होता है मसूड़ों का उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं और आहिस्ता आहिस्ता वो जो है ब्लीडिंग होनी शुरू हो जाती है, आहिस्ता आहिस्ता वो मसूड़े फूल भी सकते हैं। तो अगर वो वैसे ही ट्रीटमेंट अगर आपने नहीं किया तो वो आहिस्ता आहिस्ता उनको क्या नाम हड्डियों को गला के आपकी जो की वो दांत जो है आपके हिलने शुरू हो जाते हैं।
जी, तो सर आपने एक बात कही कि जिसमें डेंटल कैविटी की बात की कि जो सड़न या अंदर तक जो छेद हो जाता है, तो उसमें सर आप मोस्टली हम देखते हैं कि लोग कहते भी हैं कि हमने आरसीटी करवाई है, आरसीटी करवाई है, तो what kind of technology sir is RCT और किस तरह से आप इसे करते हैं और इसका कितना ज़्यादा इम्पैक्ट, कितना प्रभावी है ये टेक्नोलॉजी एक्चुअली?
जी। जी। डेफिनेटली बहुत प्रभावी है।
जी।
जैसे मैंने कहा कि दांतों के तीन पार्ट होते हैं, ऊपर वाला जो इनेमल, Dentine, pulp.
जी।
तो आपके पास इतना टाइम होता है आरसीटी से पहले बचने के लिए कि अगर इनेमल में है आपके डीके हुआ हुआ तो आप फिलिंग करवा सकते हैं, डेंटिन तक डीके हुआ हुआ तो उसमें फिलिंग करवा सकते हैं।
जी। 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 जी।
मगर एक पल्प जो होता है उसमें क्या होती है, आपके नर्व एंडिंग्स होती है, ब्लड वेसल्स होती हैं, खून की जो कोशिकाएँ होती हैं, तो अगर वहाँ तक इन्फेक्शन चला जाए फिर वो रिवर्स नहीं हो सकता।
जी। जी।
फिर हम क्या करते हैं, वो आरसीटी करके जितना इन्फेक्टेड पल्प होता है उसको सारा निकाल देते हैं, उसको साफ़ करते हैं, जो आपके रूट कैनाल को साफ़ करते हैं और उसको उसमें एक ऊपर से फिलिंग कर देते हैं सो that वो दोबारा इन्फेक्शन नहीं हो पाता, नहीं हो, ना हो।
जी। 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 जी।
हालांकि इसके लिए थोड़ा सा ये होता है कि थोड़ा सिटिंग्स थोड़ी तीन चार लग जाती है क्योंकि ब्लाइंड प्रोसीजर है, हमें नीचे टिप तक नहीं दिखाई दे रहा है।
जी।
बट यह है कि जैसे क्लिनिकली अगर आपको दिखे कि आपको बेटर होना शुरू हो गया है वो, तो उसमें हम फिर ये सोच सकते हैं कि हाँ ये अब इन्फेक्शन ख़त्म हो गया है और उसमें हम फिलिंग कर सकते हैं उसके बाद।
जी। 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 जी, तो सर हम देखते हैं जैसे कि जो बच्चे हैं उनमें जो दूध के दांत रहते हैं वो गिरते हैं और उसके बाद नए आते हैं। तो जब हम देखते हैं सर कि नए दांत आते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि क्रुक टीथ जनरली हमें मिलते हैं, तो दांतों के ऊपर दांत आपके आ जाते हैं। तो सर इसके लिए क्या उपचार रहते हैं और कैसे आप अगर युवाओं को भी कहें तो उनको जागरूक कैसे करते हैं कि ये कोई ज़्यादा समस्या नहीं है, ये ठीक हो सकती है?
देखिए आज के टाइम में मैं एज ऑफ now today बोलूँ कि आज युवा काफ़ी जागरूक है।
जी। जी, जी।
अब वो अपनी अपीयरेंस और उसके बारे में बहुत, और सबसे बड़ी बात हमारे पास हॉस्पिटल्स और उसमें फैसिलिटीज़ भी हैं ऐसी जो इसमें हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं।
जी। कॉन्शियस है। जी। जी।
तो हम जो और एक खान पान से ही रिलेटेड है ये कि पहले क्या होता था कि जॉ के साइज़ जो है अच्छे बड़े होते थे क्योंकि फाइब्रस खाना खाते थे।
जी। जी। जी।
अब जब से थोड़ा ये फास्ट फूड और ये आने तो जॉ का साइज़ भी उतना बड़ा नहीं होता, इस वजह से क्या होता है कि वो दांत जो है टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं।
जी। जी।
मगर हर चीज़ का एक ट्रीटमेंट होता है, एक पर्टिकुलर टाइम पे होता है कि जब आपके परमानेंट दांत सारे आ जाएं तो हमारे पास जैसे डिपार्टमेंट होता है, एक ऑर्थोडोंटिक्स है एक स्पेशलिटी है हमारे, जिसमें कि हम ब्रेसेस लगा के वो आ, उनको दांतों को सीधा किया जा सकता है।
जी। जी। जी।
थोड़ा लंबा होता है प्रोसीजर क्योंकि दांत को मूवमेंट बहुत आहिस्ता करनी होती है।
जी।
आप ऐसा नहीं कर सकते कि आज आपने तार लगाई और दो दिन में ठीक हो गए, वो थोड़ा टाइम लगता है।
जी। जी। जी।
बट डेफिनेटली हमारे पास बहुत अच्छी तकनीक है इसको करने की, ठीक करने की।
जी। जी, तो सर जैसे मोस्ट ऑफ the people जो है आज के टाइम में जो लोग हैं वो कंप्लेन करते हैं कि बैड ब्रेथ है क्योंकि उनके खान पान भी ख़राब है, तो बैड ब्रेथ है और दांत का पीलापन भी है, तो सर वो किस तरह से लिंक्ड है और कैसे, क्या उसका कोई पेट से भी रिलेशन है या फिर वो सिर्फ दांतों या मुंह की समस्या ही है?
ये भी एक बहुत कॉमन कंप्लेंट होती है पेशेंट्स की।
जी।
तो देखिए जो स्मेल का कारण है वो दो तीन जगह से होती है। पहले आपको ये देखना पड़ेगा कि क्या ये मुंह की स्मेल है कि या किसी शरीर के अन्य भाग की बीमारी के बारे में तो नहीं इंडिकेट कर रहा है। तो पहले हम मुंह से ही अगर स्टार्ट करें तो मुंह में क्या है, पहले तो अगर सफाई ना रखना वो एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। आप अगर दांत आपके ख़राब हैं, टेढ़े मेढ़े दांत है क्योंकि वहाँ खाना फंसता रहेगा। और ऐसा होता है कोई 18 साल के जो हमारे युवा हैं जिनके विजडम टूथ जो अकल दाढ़ होती है वो आ रही होती है, तो वहाँ जो आपके खाना वगैरह फंस जाता है वो रीज़न होता है। कुछ लोग जैसे जो डेंचर पहनते हैं, दांत में डेंचर पहनते हैं तो उसमें भी क्योंकि वो उतना साफ नहीं रह पाता है, वो एक वजह हो सकती है। तो मुंह के तो हुए ये कारण अगर साफ नहीं रखते। उसके अलावा बार बार आपको गले का इन्फेक्शन होता है, वो एक रीज़न होता है। उसके अलावा शरीर के अन्य भागों की बीमारियां, जैसे अगर आपको डायबिटीज़ है उसमें एक पर्टिकुलर टाइप की ब्रेथ आती है, आपको किडनी की कोई प्रॉब्लम है, आपको लीवर की कोई प्रॉब्लम है। कई बार तो ये होता है कि पेशेंट को पता नहीं होता है, हम आपको उनको पेशेंट को बोलते हैं कि हो सकता है आपको ये दिक्कत हो, आप टेस्ट करवा लीजिए, पेशेंट अवेयर भी नहीं होता है। तो मुंह के दुर्गंध आने के ये बहुत सारे कॉजेज़ होते हैं। और कई बार ये भी होता है कि पेशेंट को ना बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होता है, उसको हेलिटोफोबिया बोलते हैं कि वो क्या होता है कि पेशेंट को लगता है कि स्मेल आ रही है बट ऐसा नहीं होता है, तो वो एक साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होती है, वो बट रेयर होती है, ऐसा कॉमनली नहीं होता है।
जी सर, हम जैसे देख रहे हैं कि समय के साथ जो है ओल्ड एज में दांत झड़ जाते हैं मोस्टली, क्योंकि हम देखते ही हैं। तो सर उसके बाद जो नए दांत लगाए जाते हैं तो उसके लिए कैसे आप तकनीक का इस्तेमाल करते हैं, और जो नए दांत हैं क्या वो उतने ही कारगर होते हैं जितने आपके जो असली नेचुरल दांत थे वो?
देखिए ये सारा ट्रीटमेंट करने का एक साथ मकसद ये है कि कोई भी आर्टिफिशियल चीज़ जो है एक नेचुरल का जगह नहीं ले सकती है, इसलिए जब तक हो सके अपने दांत या अपने जो नेचुरल चीज़ हो उनको बचा के रखना चाहिए। मगर फिर भी कई बार होता है कि आप नहीं कर पाते हैं, तो उसके लिए हमारे पास डेंचर्स होते हैं, डेंचर लगाए जा सकते हैं। रिसेंटली इम्प्लांट्स हैं जो थोड़ा सा कॉस्ट इफेक्टिव नहीं होता है बट अदरवाइज इम्प्लांट्स लगा सकते हैं। तो डेंचर एक अच्छी चीज़ है, बट कम से कम वो क्योंकि ओल्ड एज में क्या होता है देखो कि मुंह का काम सबसे इम्पोर्टेंट क्या होता है, डाइजेशन में हेल्प करना। डाइजेशन स्टार्ट ही जो पाचन है वो स्टार्ट ही मुंह से होता है। तो अगर आप अच्छे से चबा के अगर मुंह से नहीं भेजेंगे पेट को तो उनको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तो अगर ओल्ड एज में तो सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है क्योंकि डाइजेस्टिव सिस्टम भी उतना स्ट्रॉन्ग नहीं रहता है। तो इसलिए अगर आप डेंचर पहनते हैं दांत किसी भी उसमें अगर आप चबा के अच्छे से भेज सकते हैं तो वो नेचुरली उनके लिए भी हेल्पफुल रहेगा।
जी। तो सर जैसे हम कई बार सुनते हैं कि एक नई विधा हम के तौर पे हम देखते हैं कि डेंटिस्ट्री में हम लेज़र डेंटिस्ट्री की बात करते हैं, तो सर लेज़र डेंटिस्ट्री क्या है और जो एक्सरेज वाला सिस्टम है डिजिटल एक्सरे, तो किस तरह से की जाती है सर ये?
देखिए ये कुछ अब लेटेस्ट है जो उसमें हो रही हैं डेंटिस्ट्री में या फर्दर मेडिकल साइंसेज में।
जी। जी।
ले अब एक्सरेज में क्या होता था पहले, अब आपको भी ख्याल होगा कि पहले आप एक्सरे के लिए फॉर्म भर के वहाँ जाओ, वहाँ लाइन में खड़े रहो, एक्सरे डेवलप होते हैं, कोई दो घंटे लग जाते थे, फिर वापस आते। आजकल ये इतना अच्छा हो गया है कि आप चेयर साइड पे ही जो डिजिटल डेंटिस्ट्री है, रेडियो विजियोग्राफ उसको बोलते हैं हम, जिसमें कि कंप्यूटर लगा होगा आपके पास, आपके पास एक सेंसर वाली फिल्म होगी, आप उसको एक्सपोज करेंगे और उसी टाइम आपको जो है एक्सरे अपना दिखाई देगा वहाँ पे।
जी। जी। जी।
बहुत एक एडवांटेजेस भी हैं कि रेडिएशन कम होती है, सब पेशेंट और डॉक्टर दोनों का समय बचता है।
जी। जी।
तो ये तो हुई डायग्नोसिस में कि इससे जितनी जल्दी आप बीमारी का पता कर पाते हैं उतनी जल्दी आप ट्रीटमेंट का भी सोच सकते हैं।
जी। जी।
इसके अलावा जो है सी बी सी टी जिसको बोलते हैं cone beam cone beam computer tomography, तो अगर आपको थ्री डायमेंशनल पिक्चर लेनी है तब आप जो है सी बी सी टी यूटिलाइज़ कर सकते हैं डिफरेंट चीज़ों के लिए।
जी। जी।
तो ये तो हो गया डायग्नोसिस में, और उसके बाद आता है ट्रीटमेंट में। जैसे लेज़र की बात करें, लेज़र एक बहुत रेवोल्यूशनाइज कर दिया है, क्योंकि पहले सर्जरी सिर्फ हर चीज़ की सर्जरी करना एक पेशेंट के दिमाग में भी होता है कि यार सर्जरी हो रही है।
जी।
तो जो लेज़र है ये बहुत सारी चीज़ों के लिए यूज़ हो रहा है अब, चाहे गम्स की सर्जरी करनी हो या आपको डेंटल डिके के बारे में कुछ देखना हो, तो इसके बारे इसमें और हमारे पास ये सब चीज़ें अवेलेबल भी हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा कारगर है अब लेज़र जो है यूज़ कर।
जी। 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 जी, तो सर हम जैसे हम बात करते हैं कि अवेयरनेस की भी हम बात करते हैं, तो हम देखते हैं कि जो गाँव में है अब तो क्योंकि अब डिजिटल डिजिटलाइज़ हो गई हैं बहुत सारी चीज़ें, तो मोस्ट ऑफ द लोगों को हम ये समझते हैं कि वो अवेयर होंगे। पर सर क्या आपका जो डिपार्टमेंट है या आपका जो कॉलेज है, जो डेंटल कॉलेज है, क्या वो सर कैंप्स का कोई ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइज करता है, कोई अवेयरनेस कैंप्स?
डेफिनेटली जो
जी।
किसी भी ट्रीटमेंट को जन जन तक, लोगों तक पहुंचाने का सबसे बड़ा माध्यम ये होता है कि आप ट्रीटमेंट और डायग्नोसिस कैंप यूज़ करें।
जी। जी।
हमारे पास स्पेशली एक स्टेट ऑफ द आर्ट हमारे पास एक डेंटल वैन है जिसमें आपके पास सारी फैसिलिटीज़ मिलेगी, डेंटल चेयर, आरवीजीज, एक्सरेज और ट्रीटमेंट के लिए भी आप सब चीज़ें।
जी। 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 जी।
तो हम जो डिपार्टमेंट है हमारा एक पब्लिक हेल्थ डेंटिस्ट्री, हम नियमित रूप से अलग अलग गाँवों में जाकर जहाँ जहाँ से किसी को, मैं माध्यम से बताना भी चाहता हूँ कि किसी कि अगर किसी को भी अपने एरिया में कहीं के कोई डेंटल कैंप ऑर्गेनाइज़ करना हो, एक सिंपल एक चिट्ठी लिखनी है प्रिंसिपल डेंटल कॉलेज को, और वो हम लोग जो है नियमित रूप से हम लोग कैंप्स भी लगाते हैं, ट्रीटमेंट्स भी करते हैं।
जी। जी। जी।
जो जो ट्रीटमेंट्स वहाँ पे पॉसिबल होती हैं वो हम लोग वहाँ पर करते हैं, अदरवाइज़ जो है बाकी को उनको कॉलेज रेफ़र कर दिया जाता है फर्दर कुछ ट्रीटमेंट के लिए अगर कुछ ऐसा रिक्वायर्ड हो तो।
जी। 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 सर जैसे आप कैंप्स में जाते हैं और हमेशा करते रहते हैं कैंप्स, तो उसमें आपने अगर देखा होगा सर कि जो शहर में है, शहर में तो आपको लोग मिल जाते हैं जनरली जो आ जाते हैं कैंप्स के लिए, पर अगर आप गाँव में बात करें तो आप क्या क्या आप समझते हैं कि अवेयरनेस ज़्यादा अभी है या फिर आपको अभी और ज़्यादा ज़रूरत है अवेयर करने की लोगों को, क्योंकि लोग डेंटल हेल्थ को उतना ज़्यादा सीरियसली नहीं लेते हैं कुछ जगह पे, और उसके लिए आपका क्या स्ट्रेटजी है सर, क्या किस तरह से फॉलो?
देखिए, एक तो जो मोबाइल्स और इंटरनेट टेक्नोलॉजी की वजह से अब ऑलमोस्ट सब लोग अवेयर हो गए हैं, बट इसमें कोई दो राय नहीं है कि अभी शहरी क्षेत्रों में ज़्यादा है अवेयरनेस गाँव के क्षेत्रों में थोड़ी कम है।
जी। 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 जी।
बट बट डेफिनेटली वो चेंज अच्छे के लिए हो रहा है, क्योंकि यहाँ जो पेशेंट्स हमारे पास भी आते हैं ये सारे केवल अर्बन एरिया से नहीं आते हैं, रूरल एरिया से बहुत आते हैं।
जी। जी। जी।
मतलब एज़ फार एज चंबा से भी पेशेंट्स हमारे पास यहाँ पे स्पेशलाइज्ड ट्रीटमेंट के लिए आते हैं, जो ये बताता है कि ये ट्रीटमेंट जो है काफ़ी कारगर है और लोग अब काफ़ी अवेयर हैं अपने ट्रीटमेंट के बारे में।
जी। जी। जी, तो डॉक्टर साहब आप हमारे कार्यक्रम में आए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों को दी, तो आपका इस कार्यक्रम में आने के लिए सर बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
और दर्शकों आपसे मिलेंगे इसी कार्यक्रम के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार।
जल्दी हो गया। गुड। अच्छा अच्छा हुआ।